नमस्कार मैम जी कैसा रहा आज का आपका चिंतन शिविर क्या-क्या बड़ी बात ने थी चिंता के लिए में और को थे और क्रिशी एवं किसान कल्यान हैं और महंगाई और बिरोज़गारी को लेकर तमाम इस तरह के मुद्धों पर आज जो है बहुत अच्छे रंग से कांग्रेस के इस चिंतन शिविर में जहां प्रस्ताव रखे गए उन पर पूरी तरह से चिंतन भी किया गया और आ चौधी भी नहीं थी बिवेग बंसल को तो आपने बुला है नहीं कि आप आपके पार्टी के और विधाय करें कि उनके कर्मा का फल है उन पर विश्वास नहीं है तो फिर ये चिंता की बात नहीं है कॉंग्रेस के लिए इस पर भी चिंतन होनी चाहिए कि आपको ज़रूर मालूम होगा कि आज सभी हमारे करीब 29 विधायक स्में शाहिए हमारे कॉर विधायक शामिल होगे इसमें हमारे कॉंगरिस पार्टी के अधैक्ष अधरणिया उदयभान जी शामिल होगे इसमे हमारे अधररणिया लीडर पपोजेशन चौध्री बुप शायनिस विए यूट कॉंगरस मेला कॉंगरस की आद्याक्षिश में शामिल हुई और इसमें विभिन प्रस्तावों पर चर्चा भी हुई हमारे लिए चिंतन इसमें चिंतन के साथ साथ चिंता करने का विश्याई ये है कि भारतिय जंता पार्टी की सरकार और जेजेपी की स का जिस प्रकार से हर्याना में पूरी तरह से फेल होती जा रही है जो लॉन ओर्डर की सित्य और तमाम होते जिन पर हमने चर्चा की आज कॉंग्रेस का यह मुद्दा था और विशेशतार से जो इस समय बुज़ूर्गों की पेंशन को बच्चों को उनकी स्कॉलर्शिप के अबिकारों से वन्चित किया जारा आपको प्रश्ण यह पूछने से यह बीजेपी से कि क्या कारण है कि मेरा आपसे सवाल है कि इनेलो बुज़र्गों की पेंशन को लेकर सड़कों पर उतरने का मन बना चुकी है प्रदर्शन करेगी इनेलो पार्टी क्या कॉंग्रेस भ चौदरी गुपेंदर सिंग हुडा जी की प्रेसवारता और उनके संबहुदन को जरूर सुना होगा जिसमें उन्होंने कहा है कि यह जो बुज़र्गों की वर्दावस्था सम्मान पैंशन थी भारते जनता पार्टी की और जेदेपी की सरकार ने इसको अपमान पैंशन म हम लोग एजंबन मोशन भी लेकर आ रहे हैं और हम लोग कॉल अटेंशन मोशन लेकर आ रहे हैं कल ही हमारी कॉमरस वेजिसलेटिक पार्टी की सी एल्पी की मीटिंग है जो की आदरनेर चादरी गुपेंदर सिंगोडा जी ने जो हमारे लेता है उन्होंने बुलाई है यह बहुत ही महत्तपोर्ण मुदा है हमें इस शीविर में मैंने कास्त दूरिचे अपने समाजिक नैये वाले में सिक्यूरिटी एंड सेफ्टी ओफ सीनियर सिटीजन सीनियर सिटीजन्स की सेटी एंड सेक्यूरिटी के लिए सरकारों उनको क्या करना चाहिए उनके पती अपराद बढ़ रहा है उसके उपर चिंता हावे कैसे करने चाहिए अब ही आज ही मुख्यमंतरी का बयान आया है मुख्यमंतरी मनौहलाल का कि जो आख्डे बिपक्ष कॉंग्रेस के नेता पेश करते हैं बेरोजगारी के वो गलत है नीती आयोग ने कहा है कि वो आकले गलत है हर्याना में सिर्फ आठ फीजदी ही बेरोजगारी है इस पर आपका क्या कहना है देखी मेरा कहना ये है कि प्रदेश के माननी है मुख्यमंतरी जी को इस पर श्वेद पत्र जारी करना चाहिए विदान सवा में खुल कर इसकी चर्चा करनी चाहिए हम उनको बताएंगे कि कितना रोजगार देने का वाइदा किया था और कितने पड़े लिखे युवाओं को आपने बेरोजगार करने का काम किया है अगर ये बात गलत है तो मुखे मंगरी जी उनकी पूरी सरकार है बहुत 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 शुक्रिया खबरामी तक के साथ जुड़ने के लिए गीता फुकल जी